हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं अपनी GuruNEETi का थर्ड एपिसोड, और उसके अंदर अपन डिस्कस करेंगे जो हमारे ट्रिग्नोमेट्री के जो क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, लास्ट 3 अटेम्प्ट्स में वो कौन कौन से थे। इसके साथ ही देखिए ट्रिग्नोमेट्री के अंदर खास करके जो JEE Main में जो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जनरली आपके सामने जो क्वेश्चन आता है वो हाइट एंड डिस्टेंस से आता है, ठीक है। तो जिन भी बच्चों के हाइट एंड डिस्टेंस के अंदर, ठीक है, किसी भी टाइप का अगर कोई भी कॉन्सेप्ट अगर आपका अगर कमज़ोर रहा हुआ है या आपको क्वेश्चंस को करने में अगर प्रॉब्लम्स आती है तो आप इस GuruNEETi को बड़े ही ध्यान से देखिएगा, ठीक है, आपके सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। और जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो किस चीज़ से रिलेटेड है, देखिए ये हमारा ट्रिग्नोमेट्री से है सीधा, ठीक है। और यहाँ पर हमें दिया गया है कि if the equation of this has real solution for theta then lambda lies in the interval, ठीक है, कि अगर ये इस इक्वेशन का अगर हमारे सामने रियल सॉल्यूशंस है तो लैम्डा की वैल्यू कौन से इंटरवल में लाई करेगी ये हमें बताना है। तो देखिए कैसे करेंगे इसको, हम करेंगे रेंज के थ्रू, ठीक है। जो हमारे सामने साइन थीटा की और कॉस थीटा की जो रेंज होती है, ठीक है, उसके थ्रू हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं, देखिए कॉस की पावर 4 थीटा को लिखा cos square theta plus sine square theta का होल स्क्वायर। तो देखिए इसको जब आप ओपन करेंगे तो हमारे सामने आएगा कॉस की पावर 4 थीटा प्लस साइन की पावर 4 थीटा। देखिए साथ में एक टर्म और आ जाएगी <clears throat> plus 2 sine square theta cos square theta. तो उसको यहाँ से हटाने के लिए हमने क्या कर दिया, इसमें से माइनस कर दिया 2 sine square theta cos square theta and plus lambda will be equal to 0। इसके बाद देखिए cos square theta plus sine square theta को लिखा 1 माइनस, यहाँ पर एक 2 प्रेजेंट है बट हमें इसको आगे सिर्फ साइन में कन्वर्ट करने के लिए 4 चाहिए, तो हमने इसको 1/2 से डिवाइड किया और साथ में उस 2 को अंदर ले गए, तो ये बन गया 2 साइन थीटा कॉस थीटा का whole square and plus lambda will be equal to 0। यहाँ से देखिए कितना आएगा, 1 minus sine square 2 theta divide by 2 plus lambda will be equal to 0। So यहाँ से देखिए हमारे सामने लेमडा की क्या वैल्यू आ गई, लेमडा आ गया हमारे सामने sine square 2 theta divide by 2 minus 1। अब देखिए लेमडा हमारे सामने आ गया और हमें लेमडा का ही इंटरवल चाहिए, तो देखिए हम कैसे निकालेंगे। हमें ये पता होता है कि साइन स्क्वायर थीटा की जो वैल्यू होती है, ठीक है, वो हमेशा कहाँ से कहाँ लाई करती है, वो हमेशा 0 से लेकर के 1 के बीच में होती है। वैसे साइन थीटा -1 से 1 होता है, पर जब आप स्क्वायर करेंगे तो नेगेटिव नंबर्स पॉजिटिव बन जाएंगे, तो ये 0 से 1 हो जाएगा। इसको हमें 2 से डिवाइड करना है, तो ये आ जाएगा 2 से डिवाइड करने से sine square 2 theta divide by 2 will be less than और इक्वल टू 1/2। जब भी हम किसी पॉजिटिव नंबर से डिवाइड करते हैं तो इनइक्वलिटी जैसी है वैसी की वैसी ही रहती है। इसके बाद हमें -1 करना है, तो इसमें से -1 करेंगे तो 0 - 1 -1 होगा। यहाँ से आएगा sine square 2 theta divide by 2 -1, और इधर आ जाएगा 1/2 - 1 that is -1/2। तो यहाँ से ये हमारे बिल्कुल जैसा लेमडा है वैसा बन गया, और यही हमारा लेमडा का इंटरवल है -1 से लेकर के -1/2 के बीच। तो ऐसा जो भी आपके सामने ऑप्शन है वो आपका सही आंसर है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, सेकेंड ऑप्शन होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 2। और क्वेश्चन नंबर 2 देखिए हाइट एंड डिस्टेंस से आ गया। जैसे मैंने कहा था कि ज़्यादा क्वेश्चन हमारे हाइट एंड डिस्टेंस से पूछे जाते हैं। देखिए क्या दिया गया है, two vertical poles AB and CD are standing apart on a horizontal ground, ठीक है ना। इसके अंदर देखिए डायग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही सही तरीके से बनाना है, क्योंकि थोड़ा सा अगर डायग्राम में गलती हुई तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है। देखिए एक कोई ग्राउंड है, ठीक है, उसके ऊपर दो पोल है आपके सामने, एक AB है और दूसरा CD है, ठीक है, जिसके अंदर आपको AB और CD की लेंथ दी गई है, are standing apart on a horizontal ground with point A and C, ठीक है ना। जहां पर आपके सामने पोल खड़े हैं वो पॉइंट क्या है आपके सामने, A और C है। A से लेकर के B तक आपके सामने 15 मीटर है और C से लेकर D तक आपके सामने 10 मीटर है। तो थोड़ा सा आप डायग्राम भी उसी तरीके से बनाए कि 15 मीटर वाला थोड़ा बड़ा लगे, 10 मीटर वाला थोड़ा छोटा हो। Points A and C on the ground, if P is the point of intersection of BC and AD। देखिए B को C से ज्वाइन कर दीजिए और पॉइंट D को A से ज्वाइन कर दीजिए, तो इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो पॉइंट कौन सा है, P। तो आपसे क्या पूछा गया है, then the height of P above the line AC is। तो AC जो लाइन है ये ग्राउंड के ऊपर थी आपकी, ठीक है ना, इससे पॉइंट P की जो हाइट होगी आपको ये बतानी है कि ये कितनी होगी। क्लियर है? तो देखिए कैसे करते हैं। मान लेते हैं कि ये एंगल जो है हमारे सामने थीटा है और ये एंगल जो है हमारे सामने अल्फा है। ये वाली लेंथ इस पॉइंट से लेकर के इसको Q मान लीजिए, मान लेते हैं कि AQ की लेंथ A है और QC की लेंथ B है। तो देखिए टेन थीटा भी आप दो तरीके से निकाल सकते हो और टेन अल्फा भी आप दो तरीके से निकाल सकते हो। सबसे पहले टेन थीटा की बात करें अगर, तो देखिए टेन थीटा एक तो आप निकाल सकते हो ट्राइंगल ACD, तो इससे आपको मिलेगा tan divide by A plus B, ठीक है ना, परपेंडिकुलर बाई बेस। ऐसे आप इस ट्राइंगल से भी टेन थीटा निकाल सकते हो AQP, इससे आपको वैल्यू मिलेगी कितनी, h upon A। ये टेन थीटा की वैल्यू हो गई दो तरीके से। ऐसे ही देखिए आप टेन अल्फा दो तरीके से निकाल सकते हैं। टेन अल्फा की वैल्यू क्या आएगी, एक तो इस ट्राइंगल CAB से आएगा आपके सामने perpendicular 15 divide by A plus B, और साथ में ही आपके सामने टेन अल्फा CQP triangle से आएगा और यहाँ से आपको मिलेगा h divide by B। अब देखिए हमें इससे सोल्व करके h निकालना है, मीन्स हमें यहाँ से a और b को गायब करना है। तो सिंपल से सिंपल तरीके से हम कैसे सोल्व कर सकते हैं, इधर देखिए a plus B हमें दिखाई दे रहा है और इधर दोनों में h दिखाई दे रहा है, तो इनको रेसिप्रोकल करके ऐड कीजिए। तो रेसिप्रोकल करके ऐड करेंगे तो इधर आएगा देखिए a plus b divide by 10 plus इधर आएगा a plus b divide by 15, और रेसिप्रोकल करके अगर ऐड करोगे तो इधर दोनों में LCM में आपके सामने h आएगा और ऊपर बन जाएगा a plus B। तो देखिए क्या फायदा हुआ कि आपका a plus B अपने आप ही पूरा का पूरा गायब हो गया, सिर्फ इक्वेशन में हमारा h बचा। अब हमें इसको सॉल्व करना है तो यहाँ से h की वैल्यू बहुत इजीली आ जाएगी। देखिए कितनी आ रही है, 1 बाई h की वैल्यू आ रही है आपके सामने 1/10 प्लस 1/15। LCM आएगा इसका 30, यहाँ पर आएगा 3 plus 2 that will be 5/30। 5 से डिवाइड किया 6 टाइम तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो h की वैल्यू मिलेगी हमें 6 मीटर, क्योंकि हमारे जो सारे ऑप्शंस थे वो मीटर में है तो यहाँ से आंसर भी मीटर में आएगा। और आपसे पूछा भी गया था कि मीटर में कितना होगा इन मीटर, तो आपका जो आंसर होगा वो आएगा 6 मीटर और आपका सेकंड ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 3। और क्वेश्चन नंबर 3 में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर देखिए अब बहुत ही ध्यान से लैंग्वेज को पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि लैंग्वेज ही सबसे इंपॉर्टेंट होती है हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चनों पे। अगर उसको आपने सही से रीड कर लिया तो फिर क्वेश्चन में कुछ नहीं बचता है। The angle of elevation of a cloud C from a point P 200 metre above a still lake is 30 degree. देखिए यहाँ पर कोई एक लेक है, ठीक है, और यहाँ पर आपको ये बोला गया कि the angle of elevation of a cloud C, ठीक है ना, ऊपर यहाँ पर कोई भी एक बादल है, क्लाउड में क्या होता है, बादल, ठीक है, तो यहाँ पर एक कोई बादल है, C from a point P 200 metre above the still lake, ठीक है ना, इसके ऊपर कोई एक पॉइंट C है, ठीक है ना, यहाँ से 200 मीटर ऊपर, ठीक है ना, लेक से आपके सामने इसका जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो कितना बन रहा है, वो बन रहा है 30 डिग्री। ये आपके सामने पहली कंडीशन है, क्लियर है। इसके बाद सेकंड आगे देखते हैं क्या है। If the angle of depression of the image of the sea, देखिए अगर यहाँ पर लेक है आपकी तो इस बाद इसका जो आपके सामने इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी, यहाँ पर बनेगी, और इसका जो एंगल ऑफ डिप्रेशन होगा वो आपको कितना दिया गया है, वो आपको दिया गया है 60 डिग्री।
ठीक है। इसके बाद angle of depression of the image of the C is the lake from the point P is 60 degree, इस पॉइंट से कितना है 60 degree. Then PC is equal to, ठीक है। अच्छा, जो आपके सामने पॉइंट से लेकर के ये जो पॉइंट है ये आपका पॉइंट P नहीं है, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ, ये जो हमारे सामने बना है, ठीक है ना, ये 200 मीटर जो था, ठीक है ना, ये यहाँ पर रहेगा। इसकी जो हाइट है ना ये है आपके सामने पूरी कितनी, h, ठीक है। तो इसकी जो ग्राउंड से ये जो पूरी डिस्टेंस है ना वो है आपके सामने CP, ठीक है ना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। और यही आपसे क्या बोला गया है, यहाँ से पूछा गया है, ठीक है ना, कि h की वैल्यू कितनी होगी। तो देखिए कैसे निकालेंगे, फिर से वापस देखिए, अगर आपने डायग्राम सही से बना लिया अब क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है किसी भी टाइप की, ठीक है। कैसे करेंगे देखिए, इसकी इमेज बिल्कुल एकदम इसी टाइप से बनेगी नीचे की तरफ, और तो मान लेते हैं कि ये वाली जो डिस्टेंस है वो x है। अगर ये x है, ठीक है, तो ये एंगल इधर 90 डिग्री बनेगा और ये टोटल हाइट h है और ये वाली लेंथ आपकी 200 मीटर है, तो ये बन जाएगा h minus 200 metre. ऐसे ही क्योंकि ये 200 मीटर है और ऊपर अगर ये h height के ऊपर क्लाउड है तो नीचे इसकी इमेज भी h height पे होगी, तो इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक की जो टोटल लेंथ हो जाएगी वो हो जाएगी h plus 200। अब आप इन दोनों ट्राइंगल्स के अंदर ट्रिग्नोमेट्री लगाइए तो आपका आंसर आ जाएगा। देखिए tan 30 की वैल्यू होगी आपके सामने h minus 200 divide by x, और ऐसे ही tan 60 की जो वैल्यू आएगी वो आएगी आपके सामने h plus 200 divide by x, ठीक है। इन दोनों को सॉल्व करके हमें h निकालना है, ठीक है। तो आप फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड से डिवाइड कर दें ताकि x cancel out हो जाए और हमारे को सीधा आंसर मिले। तो ये आएगा 1/√3 और इस √60 की वैल्यू होगी √3 will be equal to h minus 200 divide by h plus 200। देखिए कितना आ रहा है, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये इधर चला जाएगा, तो इधर आएगा h plus 200 और इधर आ जाएगा आपके सामने 3h minus 600। तो यहाँ से 2h की वैल्यू आएगी आपकी 800 और h की वैल्यू आ जाएगी 400। I think metre में दिया हुआ था अगेन डेटा, तो आपका जो आंसर आएगा वो भी किस में आ जाएगा, मीटर के अंदर। क्लियर है? तो इस तरीके से आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो थर्ड होगा, 400 metre will be correct answer. Clear है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, और क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर देखते हैं कि किस तरीके से ये सॉल्व होगा, ठीक है। L और M की वैल्यूज हमें निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, जैसे sine square A minus sine square B को हमने देखा तो हमें यहाँ से क्या दिखाई दिया इसके अंदर कि ये जो है हमारे सामने कौन सा फॉर्मूला लगेगा, sine square A minus sine square B means A square minus B square type का। तो यहाँ से आपको मिलेगा L equal to sine A plus B, दोनों को ऐड किया तो हमें मिला 3 पाई अपॉन 16 और सब्ट्रैक्ट किया तो साइन माइनस पाई अपॉन 16, तो माइनस साइन बाहर आ जाएगा और इधर बन जाएगा पाई अपॉन 16। इसके बाद में देखिए क्या करेंगे आगे, वापस देखिए हमें आंसर जो चाहिए वो एडिशन के फॉर्मेट में चाहिए, इसे दो टर्म का एडिशन लेके आना है। तो इसको एडिशन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, 2 साइन ए साइन बी का फॉर्मूला लगाएंगे और 2 साइन ए साइन बी कौन ला सकता है, 2 से मल्टीप्लाई कर दिया तो 2 साइन ए साइन बी लाएगा कॉस, और कॉस भी क्या करेगा, पहले दोनों को सब्ट्रैक्शन करेगा, ठीक है ना, फिर एडिशन करेगा। तो पहले सब्ट्रैक्शन किया, 3 pi minus pi, there will be 2 pi pi 16, so यहाँ से आ जाएगा कॉस पाई पाई 8। फिर माइनस साइन कॉस, दोनों का एडिशन, और दोनों का एडिशन करोगे तो आ गया पाई अपॉन 4। तो यहाँ से हमें L की क्या वैल्यू मिली देखिए, L will be equal to minus 1 upon 2 cos pi pi 8, और कॉस पाई पाई 4 होता है 1 बाई √2, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 1 अपॉन 2 √2, और that will be 1 upon 2 √2। तो क्या ऐसा कोई ऑप्शन है L में? तो ऐसा ऑप्शन नहीं है। देखिए ये टर्म नेगेटिव में आ रही है, यहाँ पॉजिटिव आ रही है, यहाँ पॉजिटिव आ रही है, लेकिन यहाँ पर 4 आ गया, यहाँ पर 2 है, तो पहला और दूसरा तो दोनों ऑप्शन क्या हो गए, गलत हो गए। तो ऐसे ही हमें क्या करना है, दूसरी वाली टर्म को सिंप्लीफाई करना है। इसको दोनों साइड 2 से मल्टीप्लाई किया तो ये बनेगा, सेम चीज़ बनेगी, बस साइन की जगह पे कॉस आ जाएगा। Cos square A minus sine square B किसका फॉर्मूला होता है, cos A plus B into cos A minus B, ठीक है ना। उसमें ध्यान रखिए एक टर्म कॉस की और दूसरी टर्म साइन की होती है। देखते हैं 2 cos A plus B वही 3 पाई पाई 16 into cos pi upon 16 कितना आएगा देखिए। वापस इस बार जब आप इसके अंदर फॉर्मूला लगाएंगे तो इस बार आपके सामने दोनों के बीच में एडिशन आएगा, तो ये बनेगा cos 3 pi plus pi, there will be pi pi 4 and plus cos of, subtract करोगे तो आ जाएगा पाई अपॉन 8। इस बार जब इसको वैल्यू यहाँ से चेक करेंगे ये भी √2 होता है, सो 1 upon 2 √2 and plus 1 upon 2 into cos pi upon 8, और ऐसा ऑप्शन हमें जरूर दिया हुआ होगा और that is option number 3, ठीक है ना। फोर्थ ऑप्शन इसलिए गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर नीचे 4 आ गया, जबकि यहाँ पर कितना आएगा, 2 आएगा। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या है देखिए, a man is observing from the top of a tower. देखिए एक टावर है जिसके ऊपर एक आदमी बैठा हुआ है। कहाँ पर बैठा हुआ है? टावर के ऊपर। आदमी भी देखिए कहाँ कहाँ चढ़ के बैठ जाते हैं आजकल, ठीक है ना। ये कोई एक टावर है जिसके ऊपर यहाँ पर देखिए ये एक आदमी बैठा हुआ है, क्लियर। और ये क्या ऑब्जर्व कर रहा है, Top of a tower, a boat speeding towards the tower from a certain point A, ठीक है ना, ग्राउंड पर कोई पॉइंट ए है, ठीक है ना, यहाँ से एक बोट आ रही है इसकी तरफ, टावर की तरफ, विथ ए यूनिफॉर्म स्पीड, उसकी स्पीड एकदम यूनिफॉर्म है। At that point the angle of depression of the boat the man eye is 30 degree, ठीक है ना, इस आदमी की आई से यहाँ पर जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है वो 30 डिग्री है, ठीक है। अब मैंने इसको यहीं से ज्वाइन क्यों किया, आप सोचोगे इसकी आई पैरों में कैसे हो गई, तो पैरों में नहीं है क्योंकि आपको आगे बोला गया है कि इग्नोर मेंस हाइट, ठीक है ना, आदमी की हाइट को आपको इग्नोर कर देना है, ठीक है। तो चाहे उसकी आंखें पैरों में होगी या सर पे होगी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना, उसकी हाइट को आपको नेग्लेक्ट कर देना है। चलिए, after sailing for 20 second towards the base of the tower the boat has reach point B। After 20 second आपके पास में आपकी जो बोट है वो यहाँ पहुंच जाती है, और जहां पर आपको बोला गया है where the angle of depression is 45 degree. अच्छा, ये एंगल ऑफ डिप्रेशन और एलिवेशन का क्या झंझट होता है, तो ये कुछ नहीं है, सिंपल पार्ट रहता है आपका। अगर आपकी आंखों से अगर पॉइंट नीचे रहता है तो एंगल ऑफ डिप्रेशन बनता है, और आपकी आंखों से अगर पॉइंट ऊपर होता है, ठीक है, ऑब्जर्वर के, तो एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है। बाकी ऑलमोस्ट दोनों चीज़ें सेम ही होती है, बस ये छोटा सा एक डिफरेंस होता है। Then the time taken by the boat from B to the reach the base of the tower is, तो B से यहाँ तक आने में इसे कितना टाइम लगेगा वो T हमें निकालना है। तो चलिए देखते हैं, मान लेते हैं कि ये वाली जो डिस्टेंस है वो x है, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी y, B से लेकर के इस पॉइंट, ये C मान लेते हैं, C तक की डिस्टेंस y है। अब देखिए एंगल 45 डिग्री है 90, तो ये भी 45 डिग्री होगा, तो ये y है तो ये भी y होगा। जितना हो सके उतना डेटा को सीधा यहीं पर ऑब्जर्व किया करो। इसके बाद में देखिए हम एक इक्वेशन बनाते हैं y और x के अंदर उस एंगल 30 डिग्री से, तो वहां से हमें मिलेगा देखिए y divide by x plus y will be equal to tan 30 जो होता है 1/√3। सो √3y कितना आ जाएगा x plus y, तो यहाँ से y की वैल्यू आ गई आपकी x upon √3 minus 1। अब देखिए हमें इसकी टाइम निकालने के लिए यहाँ पर स्पीड चाहिए होगी क्योंकि यूनिफॉर्म स्पीड है, तो यहाँ से स्पीड मान लेते हैं कि s है, तो s की वैल्यू कितनी आएगी, स्पीड होती है time distance upon time, so x upon 20, और यही स्पीड आपकी यहाँ पर होगी, तो यहाँ का जो टाइम होगा वो कितना हो जाएगा, यहाँ की डिस्टेंस जो y है और डिवाइड बाई स्पीड जो भी है आपके सामने, that will be x upon 20, तो ये हो जाएगा आपका 20y divide by x। और y की वैल्यू हम निकाल चुके थे यहाँ पर कितनी थी, x upon √3 minus 1, so x से x cut जाएगा और ये हो जाएगा 20 डिवाइड बाई √3 माइनस 1।
इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, इसको रेशनलाइज कर लीजिए, तो यहाँ से आपको ये मिलेगा 10 into √3 plus 1, एक डिवाइड में 2 आएगा जो 20 को कैंसिल आउट होकर के 10 कर देगा, और आपका जो फोर्थ ऑप्शन होगा वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 5। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में देखिए आपको क्या दिया गया है, फिर से देखिए ट्रिग्नोमेट्री से है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 6 में आपको बोला गया है कि all possible values of theta for which this lies in, ठीक है ना, हमें थीटा की 0 से 2 पाई में वो सारी वैल्यूज बतानी है जब sin 2 theta plus tan 2 theta कैसा हो, ग्रेटर देन 0 हो। देखिए कैसे करेंगे, एक में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं तो sin 2 theta plus tan 2 theta को लिखा sin 2 theta divide by cos 2 theta will be greater than 0। Sin 2 theta को बाहर लेके आए, cos 2 theta को LCM लिया, तो यहां पर बनेगा cos 2 theta plus 1 will be greater than 0। इसको वापस इसके साथ में मिला दिया तो tan 2 theta into 1 plus cos 2 theta will be 0, greater than 0। तो देखिए 1 प्लस cos 2 theta तो हमेशा ग्रेटर देन 0 होगा, सिर्फ आपके सामने जो मल्टीपल्स होंगे पाई पाई, जब भी मीन्स ये 1 -1 होगा तब 0 होगा, ठीक है। तो ऑप्शन से हमें दिखाई दे रहा है कहीं पर भी मल्टीपल तो है ही नहीं, सब जगह ओपन ब्रैकेट है, तो ये तो मीन्स कभी आपके पास में नेगेटिव होगा नहीं, और 0 वाला कोई हमें ऑप्शन दिया हुआ नहीं, that means ये तो हमेशा पॉजिटिव है और ये हमेशा पॉजिटिव है, और इन दोनों का प्रोडक्ट पॉजिटिव होना चाहिए, that means tan 2 theta भी कैसा होना चाहिए, ग्रेटर देन 0 होना चाहिए। अब 0 से 2 पाई के अंदर tan 2 theta कब कब ग्रेटर देन 0 होता है, तो एक तो ये ग्रेटर देन 0 होता है आपका 0 से पाई पाई 2, ठीक है। इसके बाद थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर ये होगा आपके सामने क्या, पाई से लेकर के 3 पाई पाई 2, लेकिन ये कौन किसका इंटरवल है, ये है आपका 2 थीटा का इंटरवल, ठीक है। तो यहाँ से थीटा आपके पास में क्या आएगा, थीटा आएगा आपका यहाँ से 0 से पाई पाई 4, फिर 2 से डिवाइड करेंगे तो पाई पाई 2 से 3 पाई पाई 4। तो हमें तो आंसर कब तक चाहिए, हमें तो 2 पाई तक चाहिए, अभी तो हम पाई तक भी नहीं पहुंचे, इसका मतलब हमारा आगे इंटरवल और आ सकता है, ठीक है। मीन्स अगर आपके पास में थीटा का इंटरवल 0 से 2 पाई है तो 2 थीटा में आपको 4 पाई तक जाना है, तो अभी दो इंटरवल्स और आएंगे इसके अंदर। इसके बाद में आएगा 2 पाई से लेकर के आपका 2 pi plus pi by 2 that will be 5 pi by 2। ऐसे ही एक इंटरवल और आएगा आपका 2 पाई 5 पाई बाई 2 के बाद में आपके सामने 3 पाई से 7 पाई बाई 2, और इनको जब 2 से डिवाइड करोगे तो इस तरीके से आपको दो आंसर्स और मिल जाएंगे। 2 pi divide by 2 means pi से लेके 5 पाई बाई 4, और साथ में इसको डिवाइड करेंगे यूनियन 3 पाई बाई 2 से लेकर के 7 pi by 4। तो ये चार इंटरवल आएंगे और आपको इससे रिलेटेड आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो सही होगा, tan 2 theta will be greater than 0। इसको आप और थोड़ा सा इजी बना सकते थे अगर ग्राफिकल प्रोसेस से करते। देखिए tan theta को 0 से 2 पाई में चेक करना है, तो यहाँ पर ग्राफ ऐसा होता, फिर वापस ग्राफ ऐसा आता, फिर वापस ग्राफ ऐसा होता, और हमें कब तक जाना है, क्योंकि 2 थीटा का लिए ये तो 4 पाई तक जाना है, तो ये 0 से पाई यहाँ पर होता है, 2 पाई, तो अभी आपको और थोड़ा सा आगे चलना है, यहाँ पर होगा और फिर आपके सामने यहाँ तक ये हो जाएगा आपका 2 पाई, ये 3 पाई और ये 4 पाई। ठीक है, अब इन सब के अंदर आपको ये देखना है कि कब कब आपके सामने ये क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है। तो देखिए एक इंटरवल तो आपका यहाँ लाई करेगा, दूसरा यहाँ पर, तीसरा यहाँ पर और चौथा यहाँ पर, तो चार इंटरवल आएंगे और सबको हम 2 से डिवाइड कर देंगे। तो 0 से पाई बाई 2 को डिवाइड करेंगे तो 0 से पाई बाई 4, नेक्स्ट को डिवाइड करोगे तो ये, तीसरे को करोगे तो ये और चौथे को करोगे तो ये। तो इस तरीके से आंसर आपका सेकंड ही सही होगा, बट आप इस तरीके से ग्राफिकल अप्रोच से भी कर सकते थे अगर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम हो रही है तो। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 7। और क्वेश्चन नंबर 7 में देखिए हमें क्या पूछा गया है, क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 7 के अंदर आपको सीधा सा में से क्वेश्चन है cos x plus cos y minus cos x plus y equal to 3/2, और आपसे पूछा है कि sin x plus cos y कितना होगा। ऐसे क्वेश्चन में देखिए थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन कीजिए, हमेशा क्वेश्चनों के अंदर क्वेश्चन आप बहुत इजीली बहुत सिंपली सॉल्व कर पाएंगे। देखिए तीन टर्म का सम 3/2 आ रहा है, ट्रिग्नोमेट्री के अंदर ऐसा बहुत ही कम होता है, ठीक है, कि 3/2 आपके सामने तीन टर्म से आ रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली चांस ऐसा ही है कि यहाँ से भी 1/2 आया होगा, यहाँ से भी 1/2 और यहाँ से भी 1/2। ऐसा भी हो सकता है कि एक टर्म से 1 आ जाए और एक टर्म से आपके सामने 1/2 आ जाए, एक से 0 आ जाए, बट उसके चांसेस बहुत कम है। क्यों? क्योंकि जब आप एक को 0 लोगे तो cos 0 1 तो वहीं पे हो जाए, मीन्स या पाई बाई 2 हो गया, ठीक है, तो दूसरे वाले की जो भी वैल्यू होगी, तो क्योंकि आपने उसको एक को पाई बाई 2 एंगल पहले से लिया है तो उसके चांसेस बहुत कम है कि एक 1 और दूसरा 1/2 तीसरा 0 आ जाए, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली चांस यही होगा और ये बिल्कुल तुक्का इसमें सही बैठ गया आपका अगर आपने ऐसे सोच लिया। 1/2 1/2 1/2 से ही ये 3/2 होगा। यहाँ से x आएगा 60 डिग्री, यहाँ से y आएगा 60 डिग्री और यहाँ से भी देखिए आपका 120 डिग्री बनेगा। Cos 120 degree minus 1/2 होता है और माइनस 1/2 इंटू this करके ही ये प्लस 1/2 बनेगा, तभी सम आपका 3/2 आएगा। और ये जब आप यहाँ पुट करेंगे तो sin 60 की वैल्यू √3 प्लस cos 60 की वैल्यू 1/2 √3/2 LCM लेंगे तो ये आंसर आपका सही होगा।
एक अप्रोच तो आपकी ये हो सकती है। अब आप कहेंगे कि सर ये तो आपने तुक्का लगा दिया, तरीका क्या होगा करने का, तो वो भी देख लेते हैं कि सिस्टमेटिक तरीके से कैसे सॉल्व किया जाएगा। ठीक है, बट मैं ये चाहता हूं कि आप क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व करें। चलिए देखते हैं। तो सिस्टमेटिक तरीके से तो देखिए आपको वही फॉर्मूलेज वगैरह सब यूज करने हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें cos x plus cos y minus cos x plus y equal to 3/2 दिया है। ठीक है, तो देखिए क्या करेंगे, cos x plus cos y में फॉर्मूला लगाएंगे, सो ये बनेगा 2 time cos x plus y by 2 into cos x minus y by 2। ठीक है ना, cos c plus cos d का फॉर्मूला लगा दिया। यहाँ पर भी cos 2 theta का फॉर्मूला लगा देते हैं क्योंकि सारे एंगल हाफ में हो गए तो इस ये भी आ जाए। तो यहाँ पर आएगा ये माइनस का 2 cos square x plus y by 2 minus 1 होता है, लेकिन यहाँ पर फिर प्लस 1 हो जाएगा और इक्वल टू 3/2। इस 1 को इधर ले आते हैं तो ये बन जाएगा 1/2 और इस 2 से इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये बनेगा 4 cos x plus y by 2 into cos x minus y by 2। साथ में इधर भी एक 2 मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, माइनस का 4 into cos square x plus y by 2 और इक्वल टू में आएगा 1। और उस 1 को देखिए हम क्या लिखेंगे, क्योंकि देखिए ये तो आपके सामने स्क्वायर में टर्म आ गई और साथ में यहाँ पर नेगेटिव वाली टर्म है, तो नेगेटिव वाली टर्म यहाँ पर 1 की जगह पे लाते हैं और उसको लिखते हैं cos square x minus y by 2 plus sine square x minus y by 2। अब आप कहेंगे कि सर इसको माइनस ही क्यों लिखा, प्लस क्यों नहीं लिखा, क्योंकि प्लस आपके सामने देखिए पहले से ही प्रेजेंट है और यहाँ पर प्लस और माइनस दोनों प्रेजेंट है, तो क्वेश्चन तो सिस्टमेटिक तरीके से तभी सॉल्व होगा जब दोनों चीज़ें आएगी। तो 1 है तो 1 को cos square theta plus sine square theta लिख सकते हैं और इसको हमने इस तरीके से लिख लिया। अब इन सारी टर्म को अगर हम राइट हैंड साइड में लेके जाएं तो देखिए आपको बहुत अच्छा सा एक फॉर्मूला दिखाई देगा, that is cos x minus y by 2 और ये दो जाके प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा, सो माइनस का 2 time cos x plus y by 2 का होल स्क्वायर। देखिए ये इसका स्क्वायर बन गया, क्यों? क्योंकि ए स्क्वायर ये उधर जाकर के प्लस बी स्क्वायर और ये बन जाएगा minus 2ab, so that is a minus b का होल स्क्वायर, और साथ में यहाँ पर आएगा sine square x minus y by 2 will be equal to 0। और देखिए दो स्क्वायर क्वांटिटीज का सम 0 तभी हो सकता है जब आपकी ये वाली टर्म भी 0 हो जाए और ये वाली टर्म भी 0 हो जाए। ये 0 कब हो सकती है? जब आपके सामने x और y 0 से पाई के बीच में है, तो जब x minus y by 2 आपका क्या हो, n पाई का मल्टीपल हो, ठीक है ना, n पाई का कोई भी मल्टीपल हो जाए तो x minus Y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x minus Y हो जाएगा आपका 2n पाई ठीक है, अगर हम यहाँ पर वैल्यूज ले n की, तो जैसे सबसे पहली वैल्यू अगर मैं n की 0 लेता हूँ तो मेरे को मिलेगा x equal to y, और अगर मैं n की वैल्यू 1 लेता हूँ तो दोनों का डिफरेंस 2 पाई है, जो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम अगर मेरे पास में मैं एक को पाई ले लूँ और एक को 0 ले लूँ, ठीक है, जो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज है तो डिफरेंस 0 ही आ सकता है, पाई ही आ सकता है। तो सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है, that is n equal to 0, और n equal to 0 पे x equal to y मिल रहा है। यहाँ पर जब आप x और y को सेम पुट करेंगे तो यहाँ पर देखिए cos 0 बन जाएगा जो 1 होता है, -2 टाइम यहाँ पर ये बन जाएगा cos x will be equal to 0। तो यहाँ से आपको मिलेगा cos x की वैल्यू 1/2। Cos x 1/2 है तो x 60 degree और x और y दोनों सेम है तो y भी 60 डिग्री। तो जो हमने तुक्का मारा था, देखिए आंसर तो वही आ रहा है 60 डिग्री, क्यों वही आना था। तो 60 60 जब यहाँ पुट करेंगे तो फिर से आपका जो आंसर आएगा वो पहले वाला होगा 1 + √3/2। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8। और क्वेश्चन नंबर 8 में देखिए हमें क्या दिया गया है, क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 8 में आपको बोला गया है a pole stand vertically inside a triangular park ABC। ठीक है ना, एक कोई ट्रायंगुलर पार्क ABC है जिसके अंदर एक कोई भी आपके सामने क्या है, एक पोल खड़ा किया गया है। ठीक है, let the angle of elevation of the top of the pole from each corner of the park will be pi by 3। देखिए ऐसे क्वेश्चनों को थोड़ा सा आपको ऑब्जर्वेशन करना है। देखिए इसके अंदर मिड में कहीं पर भी कोई इस तरीके से कोई भी एक पोल है, ठीक है, और इसके टॉप से सारे जितने भी कॉर्नर्स हैं ना, सबके ऊपर एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है आपके सामने, पाई बाई 3 है। तो इसको थोड़ा सा देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे ध्यान से तो इसको जैसे ऐसे ज्वाइन किया और यहाँ पर आपका पोल है, ठीक है, तो इस लाइन और इस पोल के बीच में एंगल कितना होगा, 90 डिग्री, ठीक है ना। तो इस पॉइंट को अगर मैं P मान लूँ, ठीक है, तो पॉइंट P के ऊपर जो एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, 90 डिग्री। ये P की हाइट है, ठीक है, और इसको आपको पॉइंट A से ज्वाइन करना है तो इस पॉइंट को A मान लेते हैं और ये हाइट वाला जो पॉइंट है इसको मैं Q मान लेता हूँ। तो ये इसकी हाइट हो जाएगी और ये पॉइंट A है और इसकी हाइट से पॉइंट A के ऊपर जो एंगल बन रहा है वो कितना है आपका, 60 डिग्री। तो यहाँ से ये जो एंगल है आपके सामने ये कितना होगा, पाई बाई 3। बस यहाँ पर क्वेश्चन खत्म है आपका। आपको इसके बाद में बोला गया है if the radius of the circumcircle of the triangle ABC is 2। तो देखिए इसके यहाँ पर जो ये जो होगी ये आपके सामने सरकम सर्कल की रेडियस होगी r, ठीक है, और ये एंगल आपको पाई बाई 3 दे रखा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से कितना आ रहा है, h upon 2 will be equal to tan 30, तो h की वैल्यू कितनी tan 60, pi by 3 कितना होता है 60, सो h की वैल्यू कितनी आ गई 2√3, और यही बस आपका आंसर। इसमें थोड़ा सा बस आपका ऑब्जर्वेशन अच्छा होना चाहिए था क्वेश्चन में, ठीक है, उसी के साथ में आपका क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा, that is third option. Clear है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 9। और क्वेश्चन नंबर 9 में देखिए हमसे क्या पूछा गया है, 15 sin to the power 4 alpha plus 10 to the power cos 4 alpha equal to 6 for some alpha, then the value of 27 sec to the power 6 alpha plus 8 cos x to the power 6 alpha is equal to। देखिए कैसे करते हैं, चाहो तो आप इसको साइन कॉस में भी कर सकते हो, क्योंकि लेकिन हमें सेग और कोसेक चाहिए तो हम इसको 10 में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इस पूरी इक्वेशन को मैंने डिवाइड कर दिया किससे, cos to the power 4 alpha से डिवाइड कर दिया। तो देखिए क्या बनेगा, ये बनेगा 15 time 10 to the power 4 alpha plus 10 will be equal to 6 time sec to the power 4 alpha, और उसको लिख दिया सेग स्क्वायर अल्फा का होल स्क्वायर। अब मैंने tan square alpha को t माना, tan square alpha को t माना, देखिए तो ये बनेगा 15t square plus 10 will be equal to 6, इसको लिखा 1 प्लस tan square alpha, और tan square alpha को t माना है मैंने, तो ये 1 प्लस t का होल स्क्वायर। देखते हैं कितना आएगा, यहाँ से आएगा ये 6 प्लस 6t square plus 12t। सबको लेफ्ट हैंड साइड में ले आया तो 15 माइनस 6 हो गया 9t square minus 12t और plus 4 will be equal to 0। तो यहाँ से मिला मेरे को 3t minus 2 का होल स्क्वायर, ये है a minus B का होल स्क्वायर। तो यहाँ से t की वैल्यू आ गई 2/3, और t किसको लिया था, tan square alpha, तो tan alpha की वैल्यू आ गई √2/3 प्लस माइनस। लेकिन क्योंकि हमें इवन पावर चाहिए तो माइनस का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो प्लस ही ले लेते हैं, tan alpha equal to √2/3। अब देखिए tan alpha की वैल्यू अगर √2/3 है तो ये √2 होगा, ये √3 होगा और ये हमारा √5 होगा। तो यहाँ पर जब पुट करेंगे तो देखिए हमें कितना मिलेगा, 27 into sec to the power 6 alpha, और sec to the power 6 alpha हमारे सामने कितना आएगा, देखिए यहाँ पर जब हम पुट करेंगे तो हमें मिलेगा सेक की वैल्यू √5 बाई √3 का होल की पावर 6 प्लस 8 टाइम कोसेक के अंदर हम बात करेंगे तो यहाँ से आएगा √5 बाई √2 की पावर 6। और इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमारा ये तो देखिए कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, और यहाँ से आएगा 125 प्लस 125 जो कितना होगा 250, और हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर है, तो पहला ऑप्शन हमारा क्या होगा यहाँ पर सही होगा। तो चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में देखिए हमें क्या दिया है, let the centroid of an equilateral triangle ABC be at the origin. देखिए एक कोई इक्विलेटरल ट्राइंगल है जिसका सेंट्रोइड क्या है, ओरिजिन पे है, ठीक है। ये पॉइंट हमारा 0, 0 है। Let one of the side of the equilateral triangle will be along the line this. एक जो लाइन है हमारी वो x plus y equal to 3 के अलोंग है, ठीक है। If r and small r the radius of the circumcircle and incircle respectively of the triangle ABC, then r plus r। तो देखिए अगर ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है ना, तो यही आपकी मीडियन होगी, यही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा, यही ऑल्टीट्यूड होगा, सब कुछ यही रहेगा, यही एंगल बाइसेक्टर होगा। तो स्मॉल are तो होगी आपकी ये वाली लेंथ इस पॉइंट से, पॉइंट जी से लेकर के डी की, और कैपिटल आर आपकी लेंथ होगी ए से लेकर जी की। और इसमें रिलेशन भी रहेगा आपस में, आर जो होगा वो कितना हो जाएगा वो आपके सामने, क्योंकि 2:1 के अंदर होता है, तो अगर हमें स्मॉल are निकालना है, स्मॉल are अगर आ जाता है तो कैपिटल आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसकी डबल हो जाएगी, that is 2r। Clear है। और स्मॉल are देखिए हम बहुत इजीली निकाल सकते हैं, इससे इसके ऊपर आपको परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है लाइन पे, तो स्मॉल are की वैल्यू होगी देखिए 0 + 0 - 3 डिवाइड बाई √2, तो यहाँ से स्मॉल are की वैल्यू हो जाएगी 3/√2। हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए इस capital R plus small r, capital R 2r है, ये r, so that will be 3r, और r की वैल्यू 3/√2, तो हमारा आंसर आ जाएगा 9/√2। तो very simple question, option fourth will be correct. Clear है। बस इसमें आपको ये सारी जो ज्योमेट्रिकल जो चीज़ें हैं वो पता अगर होनी होती तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली सॉल्व कर पाते। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में देखिए क्या दिया गया है। The angle of elevation of a jet plane from a point A on the ground is 60 degree. देखिए इस बार यहाँ पर कोई हमारे सामने एक प्लेन है, ठीक है ना, जो इस तरीके से उड़ रहा है, ठीक है, और ग्राउंड के ऊपर कोई एक पॉइंट है, ठीक है ना, जिससे उसका एंगल ऑफ एलिवेशन कितना बन रहा है, 60 डिग्री बन रहा है। After the flight of 20 seconds at the speed of 432 km per hour, the angle of elevation changes to 30 degree. देखिए 20 सेकेंड प्लेन के उड़ने के बाद में आपका प्लेन यहाँ पहुंच जाएगा, और यहाँ पर जब पहुंच जाएगा तो उस केस में इसका जो एंगल ऑफ एलिवेशन इस पॉइंट पर है वो 60 डिग्री से 30 डिग्री में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर है। Then the jet plane is flying at a constant height, ये आपके कांस्टेंट हाइट पर उड़ रहा है, ठीक है। Then its height is, तो हमें इसकी हाइट निकालनी है, h कितनी होगी। तो देखिए यहाँ पर भी h होगी और यहाँ पर भी इसकी हाइट कितनी होगी, h। तो ये एंगल आपके यहाँ पर 90 डिग्री का काम करेगा।
ये वाली डिस्टेंस मान लेते हैं कि x है इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक की, और ये डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं क्योंकि हमें टाइम और वो दोनों चीज़ें दी गई है। तो देखिए कैसे निकालेंगे कि किलोमीटर पर आवर में है वो सेकंड में है, तो इसको कन्वर्ट किया सबसे पहले तो मीटर पर सेकंड में 432 into 1000 divide by 60 into 60, kilometre को मीटर में और आवर को मिनट सेकंड के अंदर, तो इस तरीके से कन्वर्ट करते हैं। इसको सिंप्लीफाई किया, 0 से 0 कैंसिल आउट, 0 से 0 कैंसिल आउट, 6 से ये गया आपका 772 और 6 से वापस गए ये 12, तो यहाँ से आ जाएगा आपके सामने 120 मीटर पर सेकेंड। ये आपकी स्पीड आ गई मीटर पर सेकेंड में। स्पीड है हमारे सामने, टाइम है सेकंड के अंदर, तो यहाँ से हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं। डिस्टेंस इक्वल टू हो जाता है time into speed. So 120 into 20 there will be 2400 metre. तो ये जो डिस्टेंस है आपके सामने ये कितनी है, 2400 मीटर। अब देखिए हमें इसकी हाइट पूछी है तो हम निकाल सकते हैं। दो ट्राइंगल है हमारे सामने, एक है हमारे सामने h by x that will be 1060 और दूसरा है हमारे सामने h upon x plus 2400 और इसकी वैल्यू है हमारे सामने 1030। हमें h चाहिए तो यहाँ से x को गायब करते हैं। देखिए कैसे करेंगे, h will be equal to हो जाएगा 1030 की वैल्यू 1/√3 और x की जगह पर वैल्यू पुट कर देते हैं यहाँ से, तो h upon 1060 और 1060 होता है √3 और प्लस 2400। तो देखिए कितना आएगा, इसको इधर मल्टीप्लाई किया तो ये बनेगा 3h will be equal to h और यहाँ पर आ जाएगा 2400 इंटू √3। तो h की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2h आएगा, तो 2 से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 1200 √3 मीटर। मीटर के अंदर हमारे सामने ये इस हाइट पर हमारा प्लेन उड़ रहा होगा। और ऐसा हमारे पास में कौन सा ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है, तो यही हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 12। और क्वेश्चन नंबर 12 में देखिए हमसे क्या पूछा गया है, क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 12 में आपको दिया गया है two vertical poles are 150 metre apart and the height of one is 3 time that of the other. देखिए आपके सामने दो पोल है, एक की हाइट अगर मेरे सामने h है तो दूसरे की हाइट कितनी है, 3h है। क्लियर है? If from the middle point of the line joining their feet, ठीक है ना, इसके जो फीट है इनका जो मिड पॉइंट होगा, ठीक है ना, उसकी line joining and observation find the angle of elevation of their top to be complementary. यहाँ पर कोई एक ऑब्जर्वर है, ठीक है ना, जो ये देख रहा है कि यहाँ पर ये जो दोनों एंगल्स बन रहे हैं ये कॉम्प्लीमेंट्री है, एक थीटा है तो दूसरा कितना होगा, 90 माइनस थीटा। क्लियर है?
Complementary then the height of the shorter pole. तो शॉर्टर पोल की हाइट है क्या होगी वो हमें निकालनी है। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन अगेन, ये मिडल पॉइंट है, टोटल 150 मीटर है, तो ये भी 75 होगा और ये भी 75 होगा। तो पहले वाले से आएगा आपके सामने 3h divide by 75 equal to tan theta, और दूसरे वाले से आएगा h upon 75 equal to tan 90 minus theta, that is cot theta. Tan 90 minus theta क्या हो जाएगा, कोट थीटा। हमें h चाहिए, थीटा को गायब करना है, तो या तो ये कहूँ कि tan theta की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट कर दो, या सीधी सिंपल सी बात दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। तो दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा देखिए 3h into h divide by 75 into 75, tan theta is tan theta और कोट थीटा को लिख दिया 1 अपॉन tan theta. तो ये कैंसिल आउट, एक 3 से ये cancel out 25 time, so h square will be equal to हो गया 25 इंटू 75 को लिख दिया 3 इंटू 25, सो h आ जाएगा आपके सामने 25 √3 मीटर, ठीक है ना। ये आपकी हाइट हो जाएगी। और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट डायग्राम, डायग्राम के बाद ट्रिग्नोमेट्रिक कैलकुलेशन बहुत ईजी रहती है, ठीक है, उसको बस आप सही से बनाइए। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 में देखिए हमें क्या दिया गया है, e की power this satisfied this equation then the value of this. देखिए e की पावर ये इसको सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है, तो इसके एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए सबसे पहले तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं कि क्या आएगा यहाँ से। ये देखिए क्या है यहाँ पर, ये एक इनफाइनाइट जीपी है, तो इसका जो सम होगा वो होगा पहली term cos square x divide by 1 minus cos square x, और यहाँ पर इसके साथ में मल्टीप्लाई में दे रखा है log e to the base 2। इसको ऊपर ले आइए तो देखिए ये बन जाएगा e to the base log e और 2 की पावर में cos square upon ये sine square, so there will be cot square x। तो ये गायब हो जाएगा क्योंकि दोनों जगह बेस सेम हो गया, तो आपके सामने ये आ जाएगा 2 इंटू कॉट स्क्वायर एक्स। अब आपको ये बोला गया है 2 इंटू कॉट स्क्वायर एक्स इसको सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ सिंपल सा कि यहाँ से जो t की जो वैल्यूज आएगी दो t minus 1 और t minus 8, ठीक है, वो जो वैल्यूज है वो इसके इक्विवेलेंट है, और इसको सॉल्व करोगे तो आपको t की दो वैल्यूज मिलेगी 1 और 8। तो देखिए जब इसको 1 के इक्विवेलेंट करेंगे आप और जब इसको 8 के इक्विवेलेंट करेंगे तो आपको कॉट स्क्वायर एक्स की दो वैल्यूज मिलेगी, एक तो कॉट स्क्वायर एक्स 1/2 के इक्वल और दूसरा 1/8 के इक्वल।
क्लियर है। अच्छा ये 2 की पावर है, सॉरी, ठीक है ना, मल्टीप्लीकेशन में नहीं है, इसको सही से कीजिए, ठीक है ना। 2 की पावर कॉट स्क्वायर एक्स जो है आपके सामने वो किसके इक्विवेलेंट आ रहा है, या तो 2 की पावर 0 और या 2 की पावर 3। अब देखिए कॉट स्क्वायर थीटा 0 तो कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि 0 तो उसकी रेंज में ही नहीं होता है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके सामने, 3 हो जाएगी, ठीक है। या ये बात करें कि ये 0 कब होगा, नहीं 0 तो हो सकता है, ठीक है, इनफाइनाइट क्योंकि उसकी डोमेन में तो रहता है 0, रेंज में तो 0 रहता है, ठीक है ना, डोमेन के अंदर नहीं रहता है, ठीक है। तो लेकिन जब ये 0 तब होगा जब साइन एक्स 0 होगा, और साइन एक्स क्योंकि यहाँ पर आपके सामने कहाँ पर है, डिवाइड के अंदर आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, इसलिए हमारे सामने उसकी ये वाली जो वैल्यू है ये क्या हो जाएगी, डिस्कार्ड हो जाएगी, और कॉट एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपके सामने प्लस माइनस √3। ये वैल्यू जब आप यहाँ पुट करोगे और आपको 0 से पाई बाई 2 में दिया गया है x, ठीक है, तो 0 से पाई बाई 2 में √3 होगा, और ये √3 तब होता है जब ये 30 डिग्री होता है, तो यहाँ पर पुट करेंगे तो 2 into sine 30 that is 1/2, 1/2 plus √3 into √3/2। देख लीजिए कितना आ रहा है, ऊपर आएगा आपके सामने 2 और नीचे आएगा आपके सामने 4, so that will be 1/2। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा that is 1/2, third option आपका क्या होगा, सही होगा। यहाँ पर हमने जीरो को डिस्कार्ड क्यों कर दिया, क्योंकि जब कॉट एक्स 0 होगा, ठीक है, तब हमारे सामने x होगा आप कितना 90 डिग्री, और जब x 90 degree होगा, कॉट एक्स 0 कब होगा, देखो कॉट एक्स की वैल्यू हमारे सामने 0 होगी, ये cos theta upon sine theta होता है, ठीक है, जब x हमारे सामने कैसा होगा 90 डिग्री, ठीक है, और जब x हमारे सामने 90 डिग्री हो गया, ठीक है, तो उस केस में हमें क्या प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि 90 डिग्री हमारे इसमें भी नहीं है, डोमेन में भी नहीं है, प्रॉब्लम तो हो सकता है शायद कुछ नहीं हो रही है यहाँ पर, लेकिन हमारे उस डोमेन में नहीं है, ठीक है, इसलिए हमने 90 डिग्री वाले पॉइंट को नहीं लिया, ठीक है, हमने कौन सा लिया, 60 डिग्री वाला। और वैसे भी देखिए सिंगल करेक्ट में एक ही ऑप्शन होगा, तो जब भी ऐसे दो ऑप्शन आए तो आपको ऐसे सोचना है कि कौन सी वैल्यू होगी और कौन सी वैल्यू आपको छोड़नी होगी। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 14। और क्वेश्चन नंबर 14 में देखिए हमें क्या दिया गया है, क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 14 में आपको बोला गया है the angle of elevation of the summit of a mountain from a point on the ground is 45 degree. देखिए ग्राउंड के ऊपर कोई एक पॉइंट है, ठीक है, जिसका एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है 45 डिग्री। इसके बाद after climbing up 1 kilometre towards the summit at an inclination of 30 degree. अब देखिए यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, After climbing up 1 kilometre towards the summit at an inclination of 30 degree. इसका क्या मतलब हुआ कि आपको उसके ऊपर 30 डिग्री की ढलान के ऊपर चढ़ना है, ठीक है ना, 30 डिग्री पर। तो 30 डिग्री का मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये नहीं कि वापस कहीं पर कोई एंगल बन रहा है, आपको 1 किलोमीटर चलना है इस पहाड़ की तरफ, ठीक है, यहाँ से 30 डिग्री एंगल के ऊपर, ठीक है ना, इसका मीनिंग ये है। और जब आप इसके अंदर 1 किलोमीटर चल जाएंगे, ठीक है ना, इसकी तरफ, तब आपके सामने फिर से एक एंगल बन रहा है। Then the angle of elevation of the summit is found to be 60 degree. तो यहाँ पर जो एंगल ऑफ जो बनेगा एलिवेशन वो आपका 60 डिग्री बनेगा, ठीक है ना, that is point. Then the height of the summit from the ground, तो आपको ये बताना है कि इसकी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की हाइट कितनी है। देखिए बहुत ईजिली निकाल सकते हैं। देखिए ये आपको 1 किलोमीटर दिया गया है, ठीक है, इसको यहाँ से इससे ऐसे ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। अगर ये h है तो ये नीचे वाली जो लेंथ है, क्योंकि वो पूरा एंगल 45 डिग्री था, तो ये जो कंप्लीट लेंथ है ये भी कितनी हो जाएगी, h हो जाएगी। ये 1 किलोमीटर है, हमें जो आंसर्स दिए गए हैं वो किलोमीटर में ही है, तो हमें किलोमीटर में ही रखना है। तो ये 1 किलोमीटर है, तो ये एंगल 30 डिग्री है, तो ये होगा 1 cos 30, सो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे सामने √3/2। और ये जो लेंथ है, वर्टिकल जो लेंथ है, ये होगी 1 sin 30, तो इसकी लेंथ आ जाएगी 1/2। तो ये √3/2, ये 1/2 और ये कंप्लीट लेंथ h है, तो ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी, h minus √3/2। और ये पूरी लेंथ h है, उसमें से ये लेंथ 1/2 है, तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी, h minus 1/2। तो इसके अंदर देखिए अगर हम ट्रिग्नोमेट्री लगाएं इस ऊपर वाले सिर्फ इतने ट्राइंगल के अंदर, तो यहाँ से देखिए हमें मिलेगा h minus 1/2 divide by h minus √3/2 और that will be equal to tan 60, जिसकी वैल्यू होती है आपके सामने √3। इसको सिंप्लीफाई करें तो आपको देखिए मिलेगा यहाँ से 2h minus 1 will be equal to 2h minus √3 into √3। यहाँ से आपको h निकालना है, तो देखते हैं h की वैल्यू कितनी आएगी। इन सारी वैल्यूज को मैं इधर लेके आ रहा हूँ, h वालियों को, और कांस्टेंट टर्म को इधर लेके आ रहा हूँ। तो इधर तो आ जाएगा 3 और साथ में आएगा आपके सामने उधर है -1, और इस साइड में जब लेके आएंगे तो 2h √3, तो 2 वहाँ पर भी है तो 2 कॉमन आ जाएगा, √3 माइनस 1 टाइम h, तो 2 से 2 कट जाएगा, तो h की वैल्यू आ जाएगी आपके सामने 1 अपॉन √3 माइनस 1। और ऐसा ऑप्शन हमें दिया गया है, that is fourth option. तो यहाँ पर भी हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, फोर्थ ऑप्शन। एक बार कैलकुलेशंस को देख ले, कहीं पर भी हमने कुछ गड़बड़ नहीं की हो, ठीक है, अदरवाइज हमारा जो फोर्थ ऑप्शन होगा वो करेक्ट होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15, और क्वेश्चन नंबर 15 में देखिए आपको क्या बोला गया है, क्या दिया गया है। The number of roots of this equation in the interval 0 to pi, 0 से पाई में इसके कितने रूट्स होंगे ये हमें बताने हैं। तो देखिए 81 3 साइन स्क्वायर 30 सारा दिया हुआ है, तो 81 को लिखा 3 टू the power 4 और साइन स्क्वायर एक्स को मान लिया t, plus 3 to the power 4 cos square x, क्योंकि साइन स्क्वायर एक्स को t माना तो इसको लिखेंगे 1 minus sine square x, so 1 minus t और that will be equal to 30। और चाहो तो 81 ही रहने दो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। फिर से देखिए 3 की पावर 4t, ठीक है ना, ध्यान से देखना, 3 की पावर 4t को मैंने क्या माना अल्फा, तो ये अल्फा प्लस 3 की पावर 4 81, 3 की पावर माइनस 4t नीचे आ जाएगा alpha, that will be equal to 30। मैंने दो सब्स्टिट्यूशन कर दिए हैं, ध्यान से देखना, पहले साइन स्क्वायर एक्स को t माना और उसके बाद में इस वाली टर्म को पूरी को क्या मान लिया मैंने अल्फा। अब देखिए पहले इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं कितना आ रहा है। तो यहाँ से मिलेगा हमें alpha square minus 30 alpha plus 81 will be equal to 0। 81 है उधर 30 आ रहा है तो 27 और 3 दिखाई दे रहे हैं फैक्टर्स, तो अल्फा माइनस 27 और नहीं दिखाई दे रहे हैं तो फॉर्मूला लगा सकते हैं alpha minus 3 will be equal to 0। So alpha की दो वैल्यूज आ रही है 3 और 27। और वैसे भी देखिए जब भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं ना जिसमें 3 का एक्सपोनेंट बन रहा है ना, तो आपका जो आंसर आता है वो 3 के फॉर्मेट में ही आता है, ठीक है। अब सबसे पहले अल्फा हमने किसको माना 3 की पावर 4t को, तो इससे हमें दो वैल्यूज मिली 3 की पावर 1 और 3 की पावर 3। सो 4t की दो वैल्यूज आ गई 1 और 3। t माना था साइन स्क्वायर एक्स को, सो साइन स्क्वायर एक्स की दो वैल्यूज आ गई हमारे पास में 1/2 और 1/4 और 3/4। तो देखिए 0 से पाई के अंदर साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू 1/4 दो बार होगी, ठीक है ना। साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू 1/4 दो बार होगी 0 से पाई में, और 3/4 भी दो बार होगी। तो टोटल जो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस आएंगे आपके सामने वो कितने आएंगे, 4 आएंगे। और आपका जो सेकंड ऑप्शन होगा वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगर और बड़ा इंटरवल होता जैसे 0 से 2 पाई तो भी आपका आंसर 4 ही होता, ठीक है, नहीं फिर 4 नहीं होता, क्यों? क्योंकि साइन स्क्वायर एक्स है ना तो ये भी ऊपर हो जाता, तो फिर आपके पास में ज़्यादा आ जाते। लेकिन 0 से पाई में कितने होंगे, 4 होंगे। So according to the data हमारा आंसर कितना होगा, 4 होगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 में देखिए हमें क्या है, हमें दो इक्वेशंस दी गई है और इनसे सॉल्व करके हमें n की वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। तो चलिए देखते हैं। पहली इक्वेशन से हमें मिल रहा है log 10 Sin x into cos x will be equal to -1। तो यहाँ से हमें वैल्यू मिली sin x into cos x की, और that will be equal to 10 to the power -1 या 1/10। ये हमारे सेकेंड इक्वेशन में काम आएगा जब हम n की वैल्यू निकालेंगे। यहाँ से देखिए कितना आ रहा है, यहाँ से हमें मिलेगी sin x plus cos x की वैल्यू। इस 2 को इधर ले आए, ठीक है, तो 2 को इधर लाएंगे तो ये पावर में चला जाएगा। So sin x plus cos x का होल स्क्वायर हो जाएगा और ये वैल्यू होगी हमारी 10 to the power log 10 n minus 1 के इक्वल, ठीक है ना, log 10 n minus 1 के इक्वल। इसको ओपन कर लिया, sin square x plus cos square x 1 plus 2 time sin x cos x जिसकी वैल्यू 1/10 है will be equal to, इधर दोनों को अलग अलग करेंगे तो यहाँ पर इससे ये कट जाएगा n और divide by 10 to the power -1 ये हो जाएगा 10। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, 12/10 will be equal to n by 10, 10 से 10 कट जाएगा तो n की वैल्यू कितनी आ जाएगी 12, और यही हमारा क्या है सही आंसर। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा, सेकेंड ऑप्शन। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 17, और क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए हमें क्या दिया गया है। In triangle ABC the length of the side AC and AB are 12 centimetre and 5 centimetre respectively. अभी देखिए हमें नहीं पता ये ट्राइंगल कैसा है, सो हमने एक जनरल ट्राइंगल बना लिया, ठीक है ना, ABC, जिसके अंदर हमें दो लेंथ दी गई है AC और AB, 12 और 5, ठीक है, और साथ में हमें दिया गया कि इस का एरिया 30 मीटर स्क्वायर है। तो जब भी देखिए ऐसा होता है तो हम SOT से कौन सा फॉर्मूला लगा सकते हैं, 1/2 into 12 into 5 into sine of उनके बीच का एंगल। ये एरिया का फॉर्मूला होता है अगर दो साइड पता हो और उसके बीच का एंगल पता हो, और ये आपको दिया गया है 30। ये 2 से कैंसिल आउट हो गया 6 टाइम, ये 6 से कैंसिल आउट हो गया 5 टाइम, 5 से 5 गया तो हमें मिला साइन ए की वैल्यू 1, और क्योंकि ट्राइंगल्स के एंगल है तो ए की वैल्यू सिर्फ एक ही पॉसिबल है, that is 90 degree. तो इससे हमें ये पता चला कि इसका ये जो ट्राइंगल होगा ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है जिसके अंदर ए पॉइंट ये होगा और बी और सी इनमें से कोई पॉइंट्स होंगे। ए बी 12 है और ए सी आपके पास में 5 है, तो ये हो जाएगी 30। अब हमसे आगे क्या पूछा गया है, then the value of 2r plus r। तो अब देखिए हमारे पास में दोनों के फॉर्मूले होते हैं, r होता है ABC divide by 4 delta. A कितना है, ए है हमारे सामने, ए के ऑपोजिट 13, बी के ऑपोजिट 5, सी के ऑपोजिट 12, डिवाइड बाई 4, डेल्टा की वैल्यू हमें दे रखी है उसको डायरेक्ट यूज करें, that is 30। Simplify कीजिए, 4 से गया 3 टाइम, 5 से गया 6 टाइम और 3 से गया 2 टाइम, तो यहाँ से मिलेगा आपको 13/2। तो यहाँ से आपको 2r की वैल्यू मिल जाएगी डायरेक्ट, that is 13।
ठीक है, ऐसे आपको स्मॉल are निकालना है। स्मॉल are का फॉर्मूला होता है delta upon semi perimeter. Delta फिर से हमें दिया गया है 30, निकालने की जरूरत नहीं है। सेमी पेरीमीटर निकाल लेते हैं। एस की वैल्यू कितनी आएगी देखिए, 12 plus 13 plus 5 there will be 18 divide by 2, so 30 by 2 that will be 15। So S की वैल्यू 15 यहाँ पुट करें तो हमें मिलेगा 2। तो स्मॉल are की वैल्यू कितनी आ गई 2। हमें इन दोनों का सम करना है तो इस तरीके से हमारा जो आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा यहाँ पर 15, और 15 ही हमारा करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। और क्वेश्चन नंबर 18 में देखिए हमसे क्या बोला गया है, क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 18 के अंदर आपको फिर से देखिए AD और BC two vertical poles दिए गए हैं पॉइंट A तथा B पर। तो फिर से देखिए बनाते हैं जैसे पीछे हमने क्वेश्चन किया था, A और B रेस्पेक्टिवली, ठीक है, on a horizontal ground. If AD is 8 metre, ठीक है ना, AB will be 10 metre, BC will be 11 metre. तो ये BC है, BC that will be 11 metre, और AD था हमारे पास में 8 मीटर, इसको थोड़ा छोटा ले लें, 8 metre. Then the distance of a point M on AB, ठीक है ना, AB के ऊपर कोई पॉइंट M है, ठीक है, AB के ऊपर कोई पॉइंट है M from the point A। अच्छा वहां से डी से नहीं निकालनी, हमें ये डिस्टेंस निकालनी है, ठीक है ना, ये डिस्टेंस निकालनी है x, A से M की डिस्टेंस निकालनी है। और क्या कंडीशन दी है, such that MD square means हाँ ये वाली लेंथ प्लस ये वाली लेंथ, अगर मैं इसको A और B नाम दे दूं, MD square plus MC square क्या हो, मिनिमम हो। तो देखिए A square plus B square minimum होना चाहिए। तो A square की वैल्यू अगर हम निकालें तो यहाँ से कितना आएगा देखिए, 8 square plus x square plus B square की वैल्यू कितनी आएगी, बी स्क्वायर की वैल्यू होगी आपकी 11 स्क्वायर प्लस, इसको लिख सकते हो आप 10 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, क्योंकि आपको ये टोटल लेंथ दे रखी है 10, तो ये कितनी हो जाएगी 10 माइनस एक्स, ठीक है। अब देखिए इस एक्सप्रेशन को मिनिमम होना चाहिए ये एक्सप्रेशन, उस केस में हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे, मान लेते हैं कि एक फंक्शन है y का, तो इसको डिफ्रेंशिएट किया dy by dx, तो हमें मिलेगा कितना, ये 0 plus 2x plus 0 plus 2 time 10 minus x into minus 1। तो ये कब 0 होगा, ये 0 होगा हमारा 10x Plus 2x plus 2x that is 4x minus 20 will be equal to 0, means x equal to 5 पर। अब x equal to 5 पर ये मिनिमा है या नहीं, उसके लिए हम इसका डबल डेरिवेटिव चेक कर लेते हैं। वैसे तो उसी से भी पता कर सकते हैं, बट डबल डेरिवेटिव इजीली आ जाएगा। 2x का डिफ्रेंशिएशन 2 माइनस 20 का डिफ्रेंशिएशन 0, और यहाँ से आएगा आपके सामने कितना, प्लस 2x, इसका डिफ्रेंशिएशन भी 2, सो that is 4। अगर डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव आ जाता है, हर पॉइंट पे पॉजिटिव आ रहा है, तो x equal to 5 पर भी पॉजिटिव होगा, तो ये आपके पास में कौन सा पॉइंट होगा, मिनिमा होगा। That means x equal to 5 पर ही ये एक्सप्रेशन आपका क्या होगा, मिनिमम होगा। और आपसे x ही पूछा है तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 5 आ जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 19, और क्वेश्चन नंबर 19 में देखिए हमें क्या बोला गया है, the angle of elevation of the top of a hill from a point on the horizontal plane passing through the foot of the hill is found to be 45 degree. ये देखिए क्वेश्चन वैसा ही है जैसा हमने थोड़ी देर पहले किया था, ठीक है। ये कोई एक हिल है यहाँ पर, ठीक है, angle of elevation of the top of the hill, ठीक है, ये आपको दिया गया है, that will be 45 degree. बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, वहां पर 1 किलोमीटर था, यहाँ पर 80 मीटर है। After walking a distance of 80 meter towards the top up a slope inclination at the angle 30 degree, 30 degree पर ही चलना है आपको, ठीक है, कितना 80 मीटर, और 80 मीटर चलने के बाद में एंगल कितना बन रहा है आपका टॉप के साथ में, इस बार 75 डिग्री बन रहा है। हाँ, बस यहाँ पर यह है कि आपको ये थोड़ा सा कैलकुलेशन करते टाइम पे ध्यान रखना पड़ेगा। फिर से देखिए इसको h मान लेते हैं हाइट को, तो ये 45 डिग्री है तो नीचे वाली लेंथ भी h हो जाएगी पूरी यहाँ से यहाँ तक, ये h है, क्यों? क्योंकि वो एंगल कितना है बड़े ट्रायंगल का, 45 डिग्री, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। ये 80 मीटर है तो 80 cos 30, तो ये हो जाएगा 40 √3, और 80 sin 30 ये हो जाएगा 40 बाई 2, that is 40। तो टोटल लेंथ h है तो ये लेंथ हो गई h minus 40 √3, और टोटल लेंथ h है तो ये लेंथ हो जाएगी h minus 40। Again वापस वही formula, tan 75 degree will be equal to perpendicular by base h minus 40 divide by h minus 40 √3। जिन लोगों को पता है वो लोग डायरेक्ट वैल्यू पुट करें मेरी तरह 2 प्लस √3, और जिन लोगों को नहीं पता है वो लिखे 75 को 45 प्लस 30 और साइन tan a plus b का फॉर्मूला लगाएं और उसको सिंप्लीफाई करें। H minus 40 divide by h minus 40 √3, इसको सॉल्व कर लीजिए, इसको सिंप्लीफाई करके जो आंसर आएगा वही आपका सही आंसर होगा। तो चलिए बात करते हैं कितना होगा। ये इधर मल्टीप्लाई होगा तो आएगा 2h, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो आएगा √3h, और साथ में -40 √3 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो होगा माइनस का 80 √3, और इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो -120 will be equal to h minus 40। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए कितना आ रहा है, h को इधर लेके आए तो आपको यहाँ पर आएगा √3 प्लस 1 टाइम h, और 80 √3 को इधर लेके आए तो देखिए 80 कॉमन आ जाएगा और ये भी बन जाएगा 120 माइनस 40 80, तो अगेन √3 प्लस 1 ये कैंसिल आउट हो जाएगा और आपको यहाँ से h की जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी, 80। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना आ जाएगा यहाँ पर, 80 मीटर, ठीक है ना, मीटर में चाहिए तो 80 मीटर। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 में देखिए हमें क्या बोला गया है, number of integral values of k for which this equation has a solution. देखिए अगर इसका सॉल्यूशन तभी होगा जब k plus 1 आपका इसकी रेंज में आएगा, और इसकी रेंज कहाँ से कहाँ लाई करती है हम सबको पता है, 3 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर से लेकर के प्लस √3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर से लेके 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर, ये इसकी रेंज होती है a sine x plus b cos x। अगर k plus 1 आपका इस इंटरवल में होगा, ठीक है, तभी आपके सामने इसका सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। सो k plus 1 का इंटरवल क्या आ जाएगा, -5 से लेकर के +5 के बीच। तो k का इंटरवल कितना आ जाएगा, -6 से लेकर के 4 के बीच। तो आपको बताना है नंबर ऑफ इंटीग्रल वैल्यूज, तो आपके सामने आएगा -6 -5 -4 -3 -2 -1 0, साथ में 1 2 3 एंड 4। तो टोटल कितनी वैल्यूज आ रही है, 6 प्लस 1 7 प्लस 4 11। तो हमारे k के जो पूर्णांक मान होंगे उनकी संख्या कितनी होगी, 11। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, और क्वेश्चन नंबर 21 के अंदर आपको बताना है इसके number of solution in the given equation when x belong to 0 to pi by 2। X अगर 0 से पाई बाई 2 है तो इसके कितने सॉल्यूशंस होंगे। देखिए सबको इधर ले आए तो हमें मिलेगा √3 cos square x minus √3 cos x plus cos x minus 1 equal to 0। √3 cos x common आ रहा है यहाँ से, इसको कॉमन लिया तो यहाँ बचा cos x minus 1 plus 1 common आया, cos x minus 1 will be equal to 0। तो cos x की दो वैल्यूज आ रही है, एक तो 1 और दूसरी आ रही है माइनस का 1 अपॉन √3, ठीक है ना। √3 cos x plus 1 वाला जो फैक्टर बनेगा वहां से कितना आ जाएगा, -1 अपॉन √3। 0 से पाई बाई 2 में cos negative तो होगा नहीं, सिर्फ एक बार cos x की वैल्यू 1 आएगी और वो भी x equal to 0 पर। तो हमसे क्या पूछा है, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस पूछे हैं, तो only one solution that is x equal to 0।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो the number of solution of the equation this in the interval 0 से 2 पाई। तो देखिए 0 से 2 पाई में या तो कॉट एक्स पॉजिटिव होगा या कॉट एक्स नेगेटिव होगा। तो पहले बात करते हैं फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है ना। फर्स्ट और थर्ड में आपके सामने कॉट पॉजिटिव होता है, तो आपके सामने आएगा cot x will be equal to cot x plus 1 upon sine x, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब 0 से फर्स्ट क्वाड्रेंट या थर्ड क्वाड्रेंट कुछ भी हो, 1 अपॉन साइन एक्स कभी भी 0 के इक्वल नहीं हो सकता, तो यहाँ से तो आएगा आपका नो सॉल्यूशन, ठीक है ना। इससे आप ये कभी भी 0 नहीं हो सकता है, 1 अपॉन साइन एक्स या कुछ भी हो जाए 0 नहीं होगा कभी भी, ठीक है। फिर बात करते हैं सेकंड और फोर्थ क्वाड्रेंट। सो सेकंड और फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर कॉट एक्स होगा आपके सामने माइनस कॉट एक्स के equal will be equal to cot x plus 1 upon sine x. इसको इधर ले आए तो आपको मिलेगा माइनस का 2 cos x by sine x will be equal to 1 upon sine x. इसके अगर नंबर ऑफ सॉल्यूशंस की बात करें तो साइन एक्स को साइन एक्स से काट सकते हो, बस साइन एक्स की वैल्यू 0 नहीं होनी चाहिए, इसका ध्यान रखेंगे। और यहाँ से आपको मिलेगी cos x की वैल्यू -1/2। लेकिन cos x की वैल्यू देखिए फोर्थ क्वाड्रेंट में तो नेगेटिव होगी नहीं, सिर्फ आपके सामने कहाँ पर नेगेटिव होगी, सिर्फ सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होगी। तो सिर्फ अगेन आपके सामने 0 से 2 पाई में एक ही सॉल्यूशन होगा और इस पॉइंट पर साइन एक्स हमारा 0 भी नहीं है, तो हमारा सिर्फ एक सॉल्यूशन आएगा, वो भी सेकंड क्वाड्रेंट में, और इसके भी जो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होंगे वो कितने होंगे, 1 होंगे। क्लियर है? तो इसी के साथ आपका जो ट्रिग्नोमेट्री वाला जो पार्ट था, ठीक है, जितने भी क्वेश्चंस हैं आपके सामने लास्ट 3 अटेम्प्ट्स में हमने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है। और इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। मेनली आप लोगों ने देखा होगा सभी ने, यहाँ पर हाइट एंड डिस्टेंस से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आप उस वाले पार्ट पर थोड़ा सा अच्छे से फोकस कीजिए, आपका जो नेक्स्ट 10 दिन के बाद में एग्जाम आ रहा है। क्लियर है? Okay, thank you very much.